दोस्तों ओम नमः शिवाय, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों यदि आप डेली का राशिफल देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। यहां आपको डेली का राशिफल मिलेगा, साथ ही शुभ अंक, भाग्यशाली रंग और साथ में उपाय आपको जानने को मिलेंगे। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं 12 मार्च 2024 के धनु राशिफल के बारे में। सबसे पहले जानेंगे आज का पंचांग कैसा होगा। 12 मार्च 2024 फागुन माह का शुक्ल पक्ष का मंगलवार का दिन होगा और मंगलवार का दिन भगवान हनुमान को समर्पित होता है। द्वितीया तिथि सुबह सात बजकर तेरह मिनट तक होगी। इसके बाद तृतीया तिथि शुरू हो जाएगी। रेवती नक्षत्र रात आठ बजकर उनतीस मिनट तक होगा। इसके पश्चात अश्वनी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। शुक्ल योग सुबह सात बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा, फिर ब्रह्म योग शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव कुंभ राशि में विराजमान होंगे, यानी आपके तृतीय भाव में सक्रिय होंगे और नवम भाव पर दृष्टि डालेंगे। चंद्रदेव मेष राशि में विराजमान होंगे, यानी आपके पंचम भाव में होंगे और पंचम भाव से एकादश भाव लाभ भाव पर दृष्टि डालेंगे। राहुकाल का समय दोपहर तीन बजकर तैतीस मिनट से शाम पांच बजकर दो मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर बारह मिनट से दोपहर एक बजे तक रहेगा। दोस्तों चार महत्वपूर्ण योगों का निर्माण होगा। सर्वार्थसिद्धि योग, अमृतसिद्धि योग, रवि योग और गजकेसरी योग। तो चार दुर्लभ योगों में आपके सभी कार्य बनते हुए नजर आएंगे। अमृतसिद्धि योग में आपको अपने कार्य में अमृत के समान फल की प्राप्ति होगी। आपके द्वारा किए गए कार्यों में शुभता बढ़ जाएगी। सर्वार्थसिद्धि योग अपने आप में एक सिद्धि योग है जो सभी कुयोगों को यानी बुरे समय को समाप्त करने की शक्ति रखता है। इस योग में शुरू किए गए कार्य बिना किसी व्यवधान के पूर्ण होते हैं और फलदायी होते हैं। रवि योग को सूर्य का अभिष्ट प्राप्त है, इसलिए इस दिन सूर्य की पूजा की जाती है। इस दौरान यदि आपने किसी से कोई पैसा उधार लिया हुआ है तो उसे चुकाने में आप सक्षम होंगे। साथ ही गजकेसरी योग भी बना हुआ है, क्योंकि यहां मेष राशि में चंद्रमा है और मेष राशि में देवगुरु बृहस्पति भी विराजमान है। तो ऐसे में भगवान विष्णु की, मां लक्ष्मी की कृपा दृष्टि बनी रहेगी। धन धान्य में वृद्धि होगी, परिवार में खुशहाली होगी। साथ ही परिवार से कोई सुखद समाचार मिलेगा। सभी सुख सुविधाओं का भरपूर आनंद लेंगे।
इस दौरान आपके सभी रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे और अच्छा फल देने वाले होंगे। तो यहां चंद्रमा की स्थिति मेष राशि में है, तो ऐसे में आपके लिए शुभ अंक आठ होगा, शुभ रंग नारंगी होगा और महत्वपूर्ण कार्यों को करने के लिए शुभ समय शाम छह बजकर तीस मिनट से सात बजकर तीस मिनट तक होगा। इस दौरान नकारात्मक चीजें सकारात्मकता में बदल जाएंगी। आप अपनी सहनशीलता और समझदारी से हारी हुई बाजी जीत सकते हैं। आज आप अपनी मेहनत और काबिलियत के बल पर अपने व्यवसाय में अपने विरोधियों को करारी टक्कर देंगे और आप विजयी होंगे। इस दौरान आपका कोई भी विरोधी आपके सामने नहीं टिक पाएगा। आपका अपना काम करने का ढंग काफी अच्छा होगा, जिससे आप अपने कार्य क्षेत्र में अच्छे फल की प्राप्ति हो करेंगे। इससे आपके आर्थिक स्थिति में भी सुधार होगा। साथ ही साथ समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, समाज में आपके नाम का रुतबा बढ़ेगा। आज खर्चे तो ज्यादा होंगे, लेकिन पैसे की आवक बनी रहेगी, यानी आप निराश नहीं होंगे। चंद्रमा की स्थिति आपके पांचवें घर में है और यहां इसी चंद्रमा के परिणाम में सूर्य, केतु और चंद्रमा का प्रभाव रहेगा। और सूर्य यहां आपके तृतीय भाव में है, जहां शनिदेव भी विराजमान है, शुक्रदेव भी विराजमान है, जो कि प्रेम और सुख के कारक ग्रह हैं, और ये यहां नवम भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं। तो ऐसे में भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा। सितारे आपके पक्ष में होंगे, धन धान्य की कोई कमी नहीं होगी, मां लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी होगी। आपके दिमाग में कुछ नए आइडियाज आएंगे जो व्यापार में, व्यवसाय में सफलता दिलाने का कार्य करेंगे। इस दौरान आपकी अच्छी सोच और सूझबूझ आगे बढ़ाने में आपकी मदद करेगी। केतु आपके दसम भाव में है, व्यापार और व्यवसाय के भाव में, तो केतु की स्थिति भी आपके लिए लाभप्रद होगी। इस दौरान आपका झुकाव आध्यात्म की ओर होगा। किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के योग बनेंगे। परिवार के साथ जाने का सौभाग्य प्राप्त होगा और पारिवारिक रिश्ते भी मजबूत होंगे। तो यह समय काफी सकारात्मक होगा। लेकिन यहां कई चीजों को, कुछ अपनी योजनाओं को आप गुप्त रखने में विफल हो सकते हैं। इससे आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है।
यहां सरकार की ओर से सम्मान और सहयोग प्राप्त होगा। जो लोग राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उन्हें भी कोई सुखद समाचार प्राप्त होगा, कोई पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी जिससे आप काफी प्रसन्न होंगे। यहां आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना होगा, किसी से अभद्र भाषा का प्रयोग करने से बचना होगा, अन्यथा आप मुसीबतों को निमंत्रण देने का कार्य करेंगे। यानी ये जो दिन होगा और दिनों के मुकाबले काफी बेहतर होगा। परिवार का सहयोग मिलेगा, परिवार वालों के साथ आज का दिन व्यतीत करेंगे और यह सीखेंगे कि धन को कैसे संचय किया जाता है, जो आपके भविष्य में काम आएगा। परिवार वालों के द्वारा किसी सुखद समाचार की प्राप्ति होगी। अविवाहित लोगों के लिए विवाह के प्रस्ताव पर मोहर लग सकती है, जिससे मांगलिक कार्यक्रम का आयोजन होगा। सभी लोग एक साथ मिलकर कार्य करते हुए नजर आएंगे। जो छात्र कंपटीशन की तैयारी में लगे हैं उन्हें अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। आज आप कुछ लोगों से भावनात्मक जुड़ाव महसूस कर सकते हैं। घर में सभी लोगों के साथ तालमेल बना रहेगा। साथ ही आस पड़ोस में हो रहे वाद विवाद में पड़ने से बचना होगा। जो लोग राजनीति में अपना करियर बनाना चाहते हैं उन्हें सफलता प्राप्त होगी। सभाओं को संबोधित करने का मौका मिलेगा। इस दौरान आत्मविश्वास से आप भरपूर रहेंगे। घर में उल्लास का माहौल रहेगा, जिससे आपके तनाव भी कम होंगे। कामकाज के नजरिए से आज का दिन वाकई सुचारू रूप से चलेगा। किसी नए काम के आगाज के लिए आपको पहले उसके बारे में अनुभवी लोगों से बात करनी होगी। अगर आज आपके पास समय है तो उस क्षेत्र के अनुभवी लोगों से मिलने जो काम आप शुरू करने वाले हैं। अगर आप विवाहित हैं तो आपका जीवन खुशियों से भरा होगा। धन संपत्ति में अच्छी बढ़ोतरी होगी। परिवार का पूरा सपोर्ट मिलेगा। परिवार में एकजुटता बनी रहेगी। स्वास्थ्य अच्छा होगा और प्रेम संबंध से जुड़े लोगों के लिए दिन शानदार होगा। आपके जीवन में मिठास घुली होगी। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और।